नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। तो फाइनली एलटी का जो ऑफिशियल आंसर की है वो रिलीज़ हो चुका है। तो अब आपको यहाँ पर चेक करना है और काफ़ी लोगों ने कर भी लिया होगा अपना जो आंसर है वो कितने राइट है कितने रॉन्ग है। तो इससे पहले जो भी आंसर बताए गए थे उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन डाउटफुल थे जो मैंने अपने वीडियोस में मेंशन कर दिया था, ठीक है। तो हो सकता है कुछ क्वेश्चन मैच ना करें, कुछ गलत हो जाए, लेकिन अब उसको छोड़ दीजिए। अभी जो ऑफिशियल आंसर की है उससे आपको मैच करना है और मैच करने के बाद अपना स्कोर बताना है हर एक कैंडिडेट को। वैसे मैं इसका एक पोल लूँगा, ठीक है, ताकि कट ऑफ का एनालिसिस थोड़ा कर पाऊँ मैं सही से। आ, पोल सब्जेक्ट वाइज रहेगा, तो जो भी कैंडिडेट उससे रिलेटेड सब्जेक्ट से संबंधित होंगे उनको वहाँ पर अपना ऑप्शन बताना है, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, किसके बिटवीन आ रहे हैं मार्क्स, ठीक है। तो वैसे जो कट ऑफ है जनरल का नॉर्मली आपका seventy, sixty five to seventy रह सकता है। अब डिपेंड करेगा according to post, according to number of applicants, according to कितने सीट्स हैं कैटेगरी वाइज, उसके अकॉर्डिंग ये डिपेंड करेगा, ठीक। तो ये चीज़ है। अब आपको सिर्फ आंसर मैच करना है अपना ऑफिशियल आंसर की के बाद, और कोई भी डाउटफुल क्वेश्चन है तो आप उसको ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। और आगे हम बात करने वाले हैं ऑब्जेक्शन कैसे लगाना है। बहुत ही सिंपल है, आप भी आसानी से लगा सकते हैं, कोई भी लगा सकता है। तो इसमें सबसे पहले तो सभी सब्जेक्ट ही आपके आंसर की आ चुके हैं, और इसके अलावा आपको जो डेट दी गई है वो सात, माफ़ कीजिएगा, सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन, सत्रह अगस्त तक आप इसके लिए ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। काफ़ी समय है, लेकिन ऑब्जेक्शन लगाने के लिए ये चीज़ है कि आपके पास प्रूफ होना चाहिए। जिस भी क्वेश्चन का आप ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं उसका एक प्रूफ होना चाहिए। प्रूफ के तौर पर मेनली जो बुक है, जिस बुक से आप ये दावा कर रहे हैं कि हमने इस बुक से पढ़ा है और इसमें ये आंसर दिया गया है और इसके अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन गलत है या फिर क्वेश्चन का आंसर जो आंसर की में दिया गया है वो गलत है, ठीक है। तो उसको उस बुक का प्रेफरेंस देकर आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं और बहुत ही सिंपल है, इसको मैं बता दूंगा आगे, ठीक। तो सारे क्वेश्चन, माफ़ कीजिएगा, सारे जो आंसर की है वो यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट के सीरीज़ वाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं, ए बी सी डी सारे चारों सीरीज़ जो हैं वो यहाँ पर दे दिए गए हैं। तो अब आगे हम बात करते हैं कि इसमें ऑब्जेक्शन कैसे लगाना है और देखते हैं आगे बात कर लेते हैं आपका जो ऑब्जेक्शन है वो कैसे लगाना है, ठीक। तो सबसे पहले तो आपको होम पेज पर आना है uksssc का, ठीक है। आप सीधे uksssc search करें या फिर जो लिंक दिया गया, मैंने डायरेक्ट लिंक दिया है जहाँ से आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं, तो उस पर क्लिक करके आप लगा सकते हैं, या फिर आप triple S C dot U K dot G O V dot in search करके आ सकते हैं डायरेक्ट। तो होम पेज पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद, और वो ऑप्शन है answer key and online objection, और ये लिंक दिया गया है, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आपको मिल जाएगा, दोनों ही ऑप्शन एल टी का है, जिसमें आपको first shift and second shift दोनों का जो ऑब्जेक्शन है वो लगाने का ऑप्शन दिया गया है, और साथ ही साथ आंसर की भी यहाँ पर दिए गए हैं। आंसर की मैं टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा, वैसे काफ़ी लोगों ने देख ही लिया होगा ऑलरेडी, अपडेट पहले ही आ चुका है।
तो अब यहाँ पर आपको अगर ऑब्जेक्शन लगाना है तो पहले तो ये श्योर करना कि वो जो क्वेश्चन है वो सच में गलत है या नहीं। दूसरा, कौन सा बुक का आप प्रेफरेंस देंगे उसको आपको स्कैन करना पड़ेगा, पीडीएफ में कन्वर्ट करके अपलोड करना पड़ेगा। मैं दिखा देता हूँ एक बार। तो चलिए मान लेते हैं कि आपका फर्स्ट शिफ्ट में अगर आंसर कोई गलत था, ठीक है, या क्वेश्चन गलत पूछ लिया गया था, या उसके ऑप्शन गलत दे दिए गए थे, जो भी था किसी भी क्वेश्चन का, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है और ये नए पेज पर आपको रीडायरेक्ट कर देगा, जहाँ पर आपको सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। बहुत ईजी है। तो अभी मैं दिखा देता हूँ। तो सिंपली इस पर क्लिक करते हैं। चलिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ अब कि इसमें कैसे अपलोड करना है। तो बहुत सिंपल है। आप जो अपना प्रूफ देंगे क्वेश्चन का, यानी कि कौन से बुक के प्रेफरेंस के बेस पर आप ये बता रहे हैं कि आपका क्वेश्चन गलत है या आंसर की आपने गलत दिया है, वो आपको स्कैन करना पड़ेगा, ठीक। और उस स्कैन डॉक्यूमेंट के ऊपर आपको बताना पड़ेगा आपका रोल नंबर, जो कि आप एडिट कर सकते हैं कोई भी बेसिक सॉफ्टवेयर का यूज़ करके जो मोबाइल वगैरह में अवेलेबल होता है, या डेस्कटॉप से, या फिर आप किसी भी ऐसे एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो आपको रोल नंबर बताना पड़ेगा ऊपर से, ऊपर सबसे ऊपर, फिर आपको सब्जेक्ट बताना पड़ेगा, question paper set A B C D में से कौन सा था, और question number on the top of the PDF. PDF के टॉप पर आपको क्वेश्चन नंबर भी बताना पड़ेगा, ठीक। तो ये चीज़ तो क्लियर है यहाँ पर। तो स्कैन करके पीडीएफ में कन्वर्ट कर लेना सिंपली डॉक्यूमेंट को, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर आ गए हैं। इसके बाद आपको अपना रोल नंबर बताना है, इस इस फॉर्म में आपको अपना नाम बताना है, फादर्स नेम बताना है, डेट ऑफ बर्थ बताना है, सब्जेक्ट आपको बताना है। जैसे यहाँ पर फिजिकल एजुकेशन हो गया, अगर चूज़ करते हैं तो फर्स्ट शिफ्ट में था चूँकि, तो ऑटोमेटिकली आपका ten to two P M आ जाएगा। अच्छा, शिफ्ट में इन्होंने ten to two P M दिया है, ten to twelve, ten A M to twelve P M होना चाहिए ना, कोई नहीं, चलो जो भी है, फर्स्ट शिफ्ट का ही है मतलब ये। और आपका बुकलेट सीरीज़ है, आपको सेलेक्ट क्वेश्चन, कौन से क्वेश्चन है सौ में से, वो आपको सेलेक्ट करना है, नंबर चूज़ करना है अकॉर्डिंग टू योर बुकलेट, जो आपने सीरीज़ चूज़ किया उसके अकॉर्डिंग आप देना। इसके बाद आपको सेलेक्ट आंसर ऑप्शन, कृपया आयोग के उत्तर का चयन ना करें, केवल अपने उत्तर का चयन करें जो आपको लगता है, ठीक है। इसके बाद है if question is wrong mention wrong question, if question is out of the out of syllabus mention out of syllabus, if all option choice are wrong mention all options are wrong, यानी कि जो क्वेश्चन ही रॉन्ग है उसके लिए आप लगा सकते हैं, और जो आउट ऑफ द सिलेबस है उसके लिए लगा सकते हैं, और जो जिसके सारे ऑप्शन ही गलत दिए गए हैं पेपर में उसके लिए ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं, अन्यथा ऑब्जेक्शन मान्य नहीं होगा। और इसके बाद ये दिया गया कि केवल अपना सही उत्तर लिखें, आपत्ति केवल तभी स्वीकार की जाएगी जब उत्तर उम्मीदवार उत्तर बॉक्स में उत्तर लिखे, न कि ए बी सी डी। तो आपको अपना आंसर लिखना है, ठीक है, ए बी सी डी नहीं लिखना है। इसके बाद है आपका पीडीएफ या फिर प्रूफ अपलोड करते समय कृपया अपना रोल नंबर, विषय, प्रश्न पत्र सेट, प्रश्न संख्या, पीडीएफ सीट्स के सीट्स पर उल्लेख कर अवश्य करें, अन्यथा ऑब्जेक्शन मान्य नहीं होगा, जो मैंने अभी बता दिया। यहाँ पर ऐड फाइल का ऑप्शन मिला है, सिंपली ऐड करना है और सबमिट कर देना है, आपका ऑब्जेक्शन लग गया। ठीक, तो बस आज के लिए इतना ही, और इसमें मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। एक बार क्वेश्चन को श्योर कर लेना कौन सा क्वेश्चन आप लगाना चाहते हो ऑब्जेक्शन में, और अपने को कैंडिडेट से बात कर लेना कि उनको क्या लगता है, जो आपके विषय से रिलेटेड, सब्जेक्ट से रिलेटेड कैंडिडेट्स हैं उनसे डिस्कस कर लेना कमेंट या मैसेज के माध्यम से, जो भी आप करना चाहें, जैसे भी आप करना चाहें, तो ये सही रहेगा। देखिए जाते जाते दो तीन चीज़ें जो मैं, मैं मेंशन करना चाहूँगा यहाँ पर, स्पेशली उन कैंडिडेट्स के लिए जिनको ये लगता है कि उनका सिलेक्शन नहीं होगा। ठीक, कई बार क्या होता है कि कुछ रीजंस की वजह से आपका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं हो पाता है या फिर आपकी तैयारी उतनी बेहतर नहीं हो पाती है। ठीक है, काफ़ी सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो फैमिली वाले हैं जिनको और भी चीज़ें देखना पड़ता है। ठीक है, पर्सनल लाइफ होता है, कुछ प्रोफेशनल भी होंगे या कुछ और वो काम भी करते होंगे, प्राइवेट जॉब वगैरह। तो इन केस में हो सकता है कुछ ऐसे कैंडिडेट हो जिनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा ना रहा हो और अभी जब आपने उनके अपना मार्क्स देखा होगा तो हो सकता है कुछ नंबर कम ज़्यादा हुए हों। ठीक, अब इसको लेकर क्या किया जा सकता है? काफ़ी लोग डिप्रेस्ड हो जाते हैं, काफ़ी लोग टेंशन में आ जाते हैं, काफ़ी लोग कमेंट करके बता रहे हैं कि अब क्या होगा, ठीक है, कट ऑफ क्वालिफाई होगा भी या नहीं। ये बात की चीज़ है, रिजल्ट आने दो, उसी में डिसाइड होगा कि आपका सिलेक्शन होना है। देखिए फिफ्टी थाउजेंड कैंडिडेट्स हैं, most important thing is that कि आपको पॉजिटिव रहना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक, अब फिफ्टी थाउजेंड कैंडिडेट्स हैं, इसमें से सिलेक्शन आपके फोर्टीन हंड्रेड प्लस कैंडिडेट्स का ही होना है। बाकी जो फोर्टी सिक्स या फोर्टी सेवन थाउजेंड कैंडिडेट्स हैं उनका क्या, या फिर फोर्टी एट थाउजेंड कैंडिडेट्स हैं उनका क्या? क्या वो डिप्रेस्ड हो जाएँ सभी के सभी, क्या वो नेगेटिविटी में चले जाएँ या फिर टेंशन लेना शुरू कर दें? ये सॉल्यूशन बिल्कुल भी नहीं है। अभी आपके पास काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है, काफ़ी सारे ऐसे मौके हैं। आप पहली चीज़ तो ये कि आप सभी के सभी ग्रेजुएट हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि जितनी भी वैकेंसीज अभी आ रही हैं वो मैक्सिमम ग्रेजुएट्स के लिए ही आ रही हैं, ठीक है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो आपके पास जो अपॉर्चुनिटी है उसको आपको एक्सेप्ट करना है, इस चीज़ को भूल जाइए। एग्ज़ाम हो चुका है, answer key आ चुके हैं, रिजल्ट भी आ जाएगा कुछ समय में, ठीक है, तो इस चीज़ को भूल जाइए। आपके पास जो आने वाली अपॉर्चुनिटी है उसको आपको यूज़ करना है। जैसे लोअर पीसीएस का जो वैकेंसी निकली है उसमें सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा गया है ज़्यादातर पोस्टों में, ठीक है, किसी भी स्ट्रीम से, तो उसके लिए आपको अप्लाई करना चाहिए। ये सोच के मत बैठो कि सिलेक्शन होगा या नहीं, ठीक है, तो उसके लिए अप्लाई करो, ठीक है, और अगर आपको लगता है कि हो जाएगा फिर भी कर लो, ठीक है, नहीं लगता है कि नहीं होगा फिर भी कर लो। वैसे अभी तक अभी से सोचना मत कि आपका नहीं होगा, ठीक है, फाइनल रिजल्ट आएगा उसके बाद ही आपको लगना चाहिए कि आपका नहीं होगा, उससे पहले आपको पॉजिटिव रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो जैसा भी परफॉर्मेंस रहा हो स्टे पॉजिटिव, ठीक। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि वैकेंसी जो भी आई है उसके लिए फॉर्म फिल करो, ठीक।
फॉर्म फिल करोगे तभी एक डायरेक्शन बनेगा, ठीक है, वरना ऐसा ही रहेगा कि अब जो टीचिंग वैकेंसीज आएगी हम उसी के लिए आवेदन करेंगे। टीचिंग वैकेंसीज कब आएंगी इसको लेकर कुछ कह नहीं सकते। हालांकि बीच में अपडेट आया था, मैंने आपको बताया भी था कि सितंबर में शायद देखने को मिले कुछ नई वैकेंसीज, ठीक है। तो देखते हैं वो कब तक आती हैं, पर चूंकि वो ऑफिशियल नहीं था, ठीक है, तो अभी उसका कुछ कह नहीं सकते हैं कुल मिला के। तो बस यही बात है कि आपको पॉजिटिव रहना है, जो अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं उसका यूज़ करें। सभी आप लोग ग्रेजुएट हैं, पढ़े लिखे हैं, तो उसका इस्तेमाल करें। जो हो चुका है उसको भूल जाएं, ठीक है। और पीसीएस की बात करें, लोअर पीसीएस की, तो इसका पेपर तो बहुत ही ईजी आता है स्क्रीनिंग का, ठीक है। इवन मेंस का भी उतना डिफिकल्ट नहीं है, ठीक। स्क्रीनिंग का इसलिए ईजी आता है क्योंकि लेक्चर का पेपर आप लोगों से कई लोगों ने दिया होगा, ठीक है। तो लेक्चर में आपने देखा होगा कि थोड़ी बहुत मेहनत करके आप क्वालिफाई कर सकते हैं लेक्चर एग्ज़ाम को। हालांकि सभी लोग नहीं कर पाए होंगे, कोई बात नहीं, लेकिन दो से तीन महीने का अगर आप डेडिकेशन के साथ दे देते हैं प्रिपरेशन को, ठीक है, तो लोअर पीसीएस ईजिली आपका क्रैक हो जाएगा, ठीक। और इसके लिए मेंस की अगर बात करें तो मेंस में भी आपका ज़्यादा कुछ रहता नहीं है, ठीक है। बीस क्वेश्चन आपके रहते हैं, एक ऐसे का रहता है, तो उसको भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं। उसमें भी आपको तीन से चार महीने का टाइम मिल जाएगा मेंस के लिए। तो कई लोग पूछते हैं कि क्या ये छः महीने में, सात महीने में कवर हो सकता है? कवर हो सकता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन चाहिए, हर एक दिन आपको लगाना पड़ेगा, तब जाके ये होगा। स्क्रीनिंग का तो हो जाता है कई बार, मेंस में थोड़ा दिक्कत आता है, ठीक। तो ये चीज़ है। तो कुल मिला के आखिर में जाते हुए बस यही कहूँगा कि स्टे पॉजिटिव और अभी से मत सोचो कि रिज़ल्ट बेकार है, ठीक है। और बस इतना ही है, और ज़्यादा कुछ कहने के लिए है नहीं, ठीक है। तो जो अपॉर्चुनिटीज़ है उसको इस्तेमाल करो, उसको एक्सेप्ट करो और उसका यूज़ करो, ठीक। तो बस आज के लिए इतना ही, और कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करिए, आप पूछ सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Stay home, stay safe.